ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारी यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारेधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल ये राशीफले 4 जून 2021 शुक्रवार का दिन है जेश्ट महा के कृष्टपक्ष की नौमी तिथी रहेगी उत्रा भादरपत नामक नक्षत्र होगा मीन राशी में प्रारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह साड़े-दस बजे से प्रारंब होकर के दो पहर बारा बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब मंगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए क्योंकि राहुकाल के दोरान कोई भी शुबकारी संपादित नह पर देव गुरु ब्रहस्पती जो की कुम्ब राशी में शुक्र ग्रह मितुन राशी में शनिदेव मकर राशी में राहु व्रशब तथा केतु व्रश्चिक राशी में विराजित रहेंगे। देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश, व्रशब, सिंग, तुला और धनू ये पांच राशियां सबसे अधिक भागिशा लेने वाली है। दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा। धनलाप के सांस्था कारिक्षेतर में उन्नती तथा प्रगती के भी उत्तम अउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं। अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंततक जरूर देखेगा। और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं। उपाई के रूप में मसूर की डाल का दान किसे भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक एक होगा। भागिशाली रंग आपका पीला होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। अगर कहीं पूझी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो आप योजना बद्ध तरीके से उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदेमन साबित होगा। आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है। इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान के इंद्रित रखे। विध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिणाम हासिल होंगे। और उपाई के रूप में भगवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकोन रखना आपको बहतरिन उपलब्दी हासिल करवाएगा। नया वाहन, नई भूमी, नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था यानि जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे। उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की, घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का अजस्ता से दूर हो जाएगी, आपसी संबंद आपके पुना अच्छे हो जाएगे, उपाय के रूप में चावल का दान किसी भी जर्वत मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल ह अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा, काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा, घर का माहुल पाजटिव रहेगा, अपनी पढ़ाई के प्रतिवच्चों की पूर्ण एकाग हो सकती है, इसलिए प्रतिय कारियों में साउधानी बरतना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में लाल रंग का फल यदि आप भोजन के बाद खाएंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, पुक्षमता में इजाफा होगा, अपने मन मताबिक कारी करने से आपको रहत मिलेगी, किसी किसी समय भाउकता और आलस्सी की वज़े से बनते बनते कामों में रुकावट आ सकती है, इसलिए लापरवाही न बरते, सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे, दूसरों की समस्यावववकारियों को सुलजाने में आपके महत्त पूर्ण भूमी का रहेगी, आपके लिए बहतर सम्मान जनक इस्तितियां बनेगी, घर में बच्चों की किलकारी संबर्दित, कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है, संतान की उन्नती तथा प्रगती होगी, नए वाहन, नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है, प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है, उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना, आपके लिए शुपफल दाई सावित होगा, आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा, अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की, बहारी गती विधियों तथा मित्रों के साथ संपर्कों को और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है, भा अंसमान को भी बचा करकर रखने की आउशत्ता होगी, और किसी व्यक्ती से यदि आप सोदेवाजी करते हैं, लेंदेन करते हैं, तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत अवश्यक होगा, वरना आप नुकसान में आ सकते हैं, और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की, आज रोज मर्रा की दिन चरिया से हट कर कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय बितित होगा, किसी रिष्टिदार के साथ चलिया रही, पुरानी समस्या का समाधान किसी के मध्यस्ता से हल हो जाएगा, कुल मिल रंग की कोई भी वस्तु का डान किसी भी गरीब या जर्वत्मन यक्ति को करेंगे, तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा, आपका भगिशाली अंक तीन होगा, भगिशाली रंग आपका आस्मानी होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, धार्मिक वा अध्यात्म क्षेत्र में आपको फाइदा होगा, आपका रुजान वहाँ पर जादा रहेगा, आपको मनसिक वा शारीर ग्रूप से स्वस्थ भी महसूस करेंगे, कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा, जिसे मन आपका प्रसन रहेगा, कोई समय से आपने जो लक्ष निर आपका भाग्यशाली अंक छे होगा, भाग्यशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते ही कुम्ब राशी की, आज आपको महत्वपूर्ण समाचार मिलने वाला है, कोई महत्वपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है, धनलाप के सांथ साथ नए घर की उचना भी आपको प्राप्त हो सकती है, पदोन्नती के सांथ साथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेगा, जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था, अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी, कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी, अपने मन के मुटाबिक कार करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी, दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्राक्मिता देना चाहिए, आपको अबश्य ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा, किसी दोस्त या रिस्तिदार का सांथ आपके बहुत जादा उपलब्धी कारक रहेगा, और उपाय के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक दो होगा, भागिशाली रंग आपका बादामी होगा, अब हम में खुशियाओ का आगमन होगा, शुब और मैंगली कारिकरम की योजना भी बनेगी, और उपाय के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका नीला होगा, तो म अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजिए, आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न, साधर धन्यवाद